Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। Welcome to my channel biology booster. दोस्तों आज हम cell cycle and cell division के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन ये है कि why cell divide, cell divide क्यों करती है। देखिए ये एक साइटोप्लाज्म है, ये एक न्यूक्लियस है। अभी ये दोनों एक मेंटेन स्थिति में है। जैसे ही इसमें साइटोप्लाज्म में एब्जॉर्प्शन होगा, यानी जैसे ही हम लोग खाना खाएंगे उसके बाद उसमें एब्जॉर्प्शन होगा, तो क्या होगा, साइटोप्लाज्म का जो साइज़ है वो इंक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस का जो एक आपस में एक रेशियो है वो बिगड़ जाता है। तो पहला रीज़न तो ये हो गया कि सेल इसलिए डिवाइड करती है क्योंकि सेल का जो कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स है, जिसे हम न्यूक्लियोप्लाज्मिक रेशियो भी बोलते हैं, कैरियोप्लाज्मिक रेशियो भी बोलते हैं, तो वो बिगड़ जाता है। ठीक है, तो उसे मेंटेन रखने के लिए सेल डिवाइड होती है। दूसरा ये है कि सरफेस एरिया वॉल्यूम रेशियो है वो घट जाता है, जो कि सेल के लिए ठीक नहीं है। सरफेस एरिया वॉल्यूम, अ, बढ़ा हुआ रहेगा, सही रहेगा, तो तब सेल के अंदर सारी जो एक्टिविटीज़ है ठीक ढंग से हो पाएगी। इसलिए जब सरफेस एरिया और वॉल्यूम रेशियो घट जाता है तो इसलिए सेल को डिवाइड होने की ज़रूरत पड़ती है। दूसरा देखिए, अ, के आई हम कैसे निकाल सकते हैं, volume of nucleus upon volume of cytoplasm, where V N is equal to volume of nucleus upon volume V, V C is equal to volume of cell. तो जब हम वॉल्यूम ऑफ सेल में से वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा वॉल्यूम ऑफ साइटोप्लाज्म, जिसके जि-, जब वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस और वॉल्यूम ऑफ साइटोप्लाज्म मिल जाएंगे तो इनके बीच का रेशियो भी निकल जाएगा, यानी कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स हम निकाल पाएंगे। तो आपको समझ में आया ना कि सेल डिवाइड क्यों होती है। अब देखते हैं cell cycle. Cell cycle पहला देखते हैं ह्यूमन सेल। ह्यूमन सेल को डिवाइड होने में 24 आवर्स लगते हैं और ईच सेल को डिवाइड होने में 90 मिनट्स लगते हैं। cell cycle दो तरीके से दो फेजेस में डिवाइड होती है। पहला, अ, दो फेजेस में पूरी होती है। पहला नॉन डिवाइडिंग फेज, दूसरा है dividing phase. Non dividing phase को हम प्रिपेरेटरी फेज भी बोलते हैं, इसे हम रेस्टिंग फेज भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें सेल डिवाइड नहीं होती है लेकिन सेल प्रिपरेशन कर रही होती है, सेल एक्टिव होती है, मेटाबो-, मेटाबॉलिकली एक्टिव रहती है। दूसरा है डिवाइडिंग फेज। जी, डिवाइडिंग फेज किसके थ्रू होता है, mitosis और मियोसिस, जिसे हम एम फेज से डिनोट करते हैं। इंटरफेज को हम आई फेज से डिनोट करते हैं, जो कि 24 आवर्स में से 23 आवर्स इंटरफेज में ही कंप्लीट हो जाते हैं, जो कि पूरी सेल के सेल डिवाइड cell cycle के 95% से भी ज़्यादा है। और जो एम फेज है इसमें से 1 आवर्स में डिवीज़न हो जाता है सेल का। तो ये, अ, किस किस सेल में कौन कौन सा डिवीज़न होता है देखिए, if somatic cell then mitosis. Somatic cells मतलब हमारी जो, अ, हमारे शरीर में, अ, सारी सेल्स सोमेटिक सेल्स है एक्सेप्ट, अ, सेक्स सेल और जर्मिनल सेल्स के, जिससे जर्मिनेट होता है। जिन सेल से ओवम एंड स्पर्म बनता है उन सेल को छोड़ के बाकी सारी सेल्स सोमेटिक है और सभी में जो डिवीज़न होता है वो mitosis के थ्रू होता है। mitosis को हम इक्वेशनल डिवीज़न भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें नंबर पेरेंट सेल में जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं वही लास्ट तक डॉटर सेल में भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम रहते हैं। जब डॉटर सेल और पेरेंट, डॉटर सेल से पेरेंट सेल बन जाती है तो दोनों में, अ, नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम रहते हैं। दूसरा है मियोसिस। मियोसिस को हम रिडक्शनल डिवीज़न इसलिए बोलते हैं क्योंकि, अ, जो ड-, पेरेंट सेल है उसमें जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है डॉटर सेल में उसके आधे ही रह जाते हैं, इसलिए इसे रिडक्शनल डिवीज़न भी बोलते हैं। अब देखते हैं इंटरफेज। इंटरफेज तीन, अ, भागों में बटा होता है, G phase, G one phase, S phase और जी टू फेज। देखिए पूरी एक सेल साइकिल है। जी वन फेज जिसे हम गैप वन फेज बोलते हैं, S phase synthetic phase, G two phase gap two phase, M phase mitosis phase. देखिए जी वन फेज जो कि, जो कि सबसे बड़ा फेज है पूरी सेल साइकिल का, जो कि 11 आवर्स में कंप्लीट होता है। सिंथेटिक फेज इसमें 8 आवर्स लगते हैं। जी टू फेज इसमें 4 आवर्स लगते हैं और सबसे कम लगते हैं एम फेज में 1 आवर। अब देखते हैं कुछ चीज़ें जी वन फेज, एस फेज और जी टू फेज में जानते हैं, इनमें आखिर होता क्या क्या है। देखिए जी वन फेज में, जी वन फेज में क्या होता है, अ, जी वन फेज को हम सबसे पहले तो गैप वन फेज बोलते हैं। दूसरा gap between M phase and S phase. आपने अभी एक अप-, आपने साइ-, सेल साइकिल देखी ना, तो उसमें जो जी वन, जो गैप वन फेज है वो, अ, mitosis फेज और एस फेज के बीच में आ रहा है, इसलिए इसे gap between M phase and S phase बोलते हैं। दूसरा इसे प्री सिंथेटिक फेज बोलते हैं क्योंकि ये सिंथेटिक फेज से पहले आता है। फिर है पोस्ट माइटोटिक फेज, इसे माइट-, पोस्ट माइटोटिक फेज बोलते हैं क्योंकि यह माइटो-, माइटोटिक से के बाद आता है। ठीक है, अब देखते हैं इसमें इवेंट्स क्या-क्या होते हैं। Duplication of all cell organelles except mitochondria, plastid and centrioles. G one phase में जितने भी सेल ऑर्गेनिल्स हैं सबका डुप्लीकेशन हो जाता है, सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड और सेंट्रियोल्स को छोड़ के सभी ऑर्गेनिल्स डुप्लीकेट हो जाते हैं, डबल हो जाते हैं। और क्या होता है जी वन फेज में, देखिए all proteins required for DNA replication formed in G one phase. जितने भी आगे एस फेज में हमें डी, डीएनए के, अ, डुप्लीकेशन के लिए, रेप्लिकेशन के लिए हमें, अ, प्रोटीन्स चाहिए, वो सब जी वन फेज में ही बन जाती है। अब देखते हैं एस फेज, जिसे हम सिंथेटिक फेज भी बोलते हैं।
This phase is between G one and G two phase. यह है जी वन और जी टू के बीच के बीच का फेज है। Replication of DNA and histone protein, इसी में जी सिंथेटिक फेज में ही रेप्लिकेशन होता है डीएनए का और हिस्टोन प्रोटीन का। और क्या होता है, रेप्लिकेशन ऑफ सेंट्रियोल का, लेकिन वो, वो किसमें होता है, वो होता है साइटोप्लाज्म में, वो भी सिर्फ एनिमल सेल में, क्योंकि जो सेंट्रियोल है वो एनिमल सेल में मिलता है, प्लांट सेल में नहीं होता। अब देखते हैं G two phase. G two phase को हम ग्रोथ टू फेज भी बोलते हैं, गैप टू फेज भी बोलते हैं, gap between S phase and M phase भी बोलते हैं, gap between synthetic phase and cell division, मतलब सिंथेटिक फेज हो गया एस फेज और CELL DIVISION का हो गया एम फेज, यानी gap between S phase and M phase. Post synthetic phase, synthesis phase के बाद आता है इसलिए पोस्ट सिंथेटिक फेज बोलते हैं। माइटोटिक फेज से पहले आता है इसलिए प्री माइटोटिक फेज बोलते हैं। देखिए इवेंट्स क्या क्या होते हैं इसमें। Duplication of mitochondria and plastids, इसमें इस जी टू फेज में ही जो जी वन फेज में रह गए थे उनका, अ, डुप्लीकेशन जी टू फेज में आकर होता है। दूसरा है large amount of RNA and protein synthesis, मतलब इस जी टू फेज में क्या होता है, लार्ज अमाउंट में आरएनए प्रोटीन सिंथेसिस हो जाता है ताकि आगे जब CELL DIVIDE हो तो उसे, अ, पूरी एनर्जी मिले और वो ठीक से डिवीज़न कर सके अपना। दूसरा फिर सिं-, इस, इसी में जी टू फेज में ही ट्यूबलिन प्रोटीन का सिंथेसिस हो जाता है जो कि आगे, अ, माइटोटिक फेज में हेल्प करती है स्पिंडल फाइबर वगैरह बनाने में। अब देखते हैं एम फेज। एम फेज यानी mitotic phase, mitosis if somatic cells, meiosis if germinal cells. देखिए एम फेज जो होता है उसमें दो प्रोसेस होते हैं, कैरियोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस और साइटोकाइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म। कैरियोकाइनेसिस होता है ये चार फेज में होता है, पहला प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। देखिए प्रोफेज ये लॉन्गेस्ट फेज होता है, जो कैरियोकाइनेसिस का होता है ये सबसे लंबा फेज होता है। Metaphase best stage to study karyotype of chromosomes, यानी जो मेटाफेज है इसमें क्या होता है, हमें गुणसूत्र ठीक से दिखने लगते हैं, हमें उनके साइज शेप सब हमें मतलब हम उन्हें ऑब्जर्व कर सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं कौन से नंबर का क्रोमोसोम है और किस शेप का है। तीसरा किस साइज का है। तीसरा है एनाफेज, यानी ये, ये क्या है, शॉर्टेस्ट पीरियड है पूरे कैरियोकाइनेसिस का। ये इसमें, अ, इसमें क्या दिखता है, इसमें हम शेप ऑफ क्रोमोसोम की को देख सकते हैं, हमें शेप दिखने लगती है कि किस शेप के क्रोमोसोम है। फिर है टेलो, टीलोफेज, ये है बिल्कुल रिवर्स ऑफ प्रोफेज, मतलब जो, जो जो चीज़ें प्रोफेज में हो रही थी उसकी उल्टी चीज़ें टीलोफेज में होने लगती है। प्रोफेज में क्या क्या होता है, जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाती है और, अ, सेल ऑर्गेनिल्स लेट प्रोफेज तक, अ, डिसअपियर होने लगते हैं। तो इसमें वे सारी सारी चीज़ें दोबारा से अपीयर होने लगती हैं। कैरियोटाइप किसे बोलते हैं? स्टडी या मॉर्फोलॉजी ऑफ क्रोमोसोम। अब देखते हैं साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस होता है division of cytoplasm. Animal cell by cell furrow method, centripetal. Plant cell by by cell plate method, centrifugal. देखिए हम आपको फुर्रो मेथड बताते हैं। फुर्रो मेथड क्या होता है, देखिए एनिमल सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की ओर धंसने लगती है, जैसे कि ये ये टीलोफेज में हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, जो एनिमल सेल है यहाँ पे क्या हो गया, ये दो न्यूक्लियस बन गए, यानी कैरियोकाइनेसिस हो गया। तो जब साइटोकाइनेसिस में क्या होता है, जो न्यूक्लिय जो बाहर की प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है वो केंद्र की ओर खिसकने लगती है, यानी धंसने लगती है। तो फिर जब जैसे जैसे ये बिल्कुल बीच में आ जाएगी तो ये बीच में से टूट जाएगी, तो जिसके का ये एक फुर्रो शेप में हो जाता है, मतलब डम्बल शेप दिखने लगता है, तो इसलिए इसे बोलते हैं फुर्रो मेथड। तो इसमें क्या होता है, जब ये फुर्रो मेथड से ये बीच में से टूट जाती है तो सेल दो डॉटर सेल में बढ़ जाती है, तो यहाँ पे साइटोकाइनेसिस कंप्लीट हो जाता है। Now you can say plasma membrane towards the centre, मतलब सेंटर की ओर खिसकने लगती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल। अब देखते हैं सेल प्लेट मेथड क्या होता है। देखिए ये एक प्लांट सेल है। प्लांट सेल में दोस्तों क्या होता है, सेल वॉल होती है। तो जब सेल वॉल होती है तो ये सेल वॉल तो रिजिड होती है, जिसके कारण इसमें एनिमल सेल से डिफरेंट, मतलब इस एनिमल सेल से डिफरेंट तरीके से साइटोकाइनेसिस होता है। इसमें दो डॉटर न्यूक्लियाई बन गए हैं। अब क्या होता है, जो ये बीच में पड़ा हुआ है इसे हम क्या बोलते हैं, देखिए जब न्यूक्लियस डिवाइड हो जाता है तो कुछ स्पिंडल फाइबर का डिग्रेड पार्ट बन, बचा रह जाता है, मतलब ये स्पिंडल फाइबर का डिग्रेड पार्ट है जिसे हम फ्रेगमोप्लास्ट कहते हैं। इस मेथड में प्लांट सेल में कुछ कैल्शियम पेप्टेट, तो इसमें क्या होता है, जो गोल्गी कॉम्प्लेक्स है वो क्या करता है, इस स्पिंडल फाइबर में थोड़ा सा कैल्शियम पेप्टेट मिला देता है, जिसके कारण इसकी मात्रा बढ़ जाती है और यह है ना केंद्र से बाहर की ओर बढ़ने लगता है, जिसके कारण यहाँ पे एक सेल प्लेट सी बन जाती है, सेल प्लेट बन जाती है, जिसके कारण ये खींच के बीच में से टूट जाता है। तो ये सेल प्लेट के जो थ्रू होता है वो प्लांट सेल में होता है, इसे इसलिए हम इसे सेल प्लेट मेथड बोलते हैं, जो कि गोल्जी कॉम्प्लेक्स बनाता है। वह मटेरियल बढ़ते बढ़ते सेंटर से पेरीफेरी यानी बाहर की ओर बढ़ने लगता है और सेल, सेल प्लेट बना लेता है। Now you can say calcium pectate towards the periphery और away from centre then called centrifugal. अब ये कह सकते हैं कि जो कैल्शियम पेक्टेट की मात्रा है वो केंद्र से पेरीफेरी की ओर बढ़ने लगती है, यानी Away from centre and towards the periphery, then called, इसे फिर क्या बोलते हैं हम, सेंट्रीफ्यूगल मेथड बोलते हैं। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो समझ आई हो अच्छे से, एक दो बार देखना आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। मैंने इसमें सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की है। और दोस्तों आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं biology के काफ़ी टॉपिक्स लाने वाली हूँ जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और आप इनके थ्रू नोट्स भी बना सकते हैं, नोट्स तैयार कर सकते हैं। Thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। Thank you so much, bye, take care.